गुड मॉर्निंग दियरे इस्टेडी करने जा रहे हैं एट क्लास इंगलिफ मेडियम यूपी बोर्ड में जो हमारा टॉपिक है वो है एक्ससाइज 4.3 का और कुशन है बाई दा क्यूब रूट टेबिल के दुआरा फाइंड दा क्यूब रूट सॉप दा फॉलोवेंग इन 289 क्या है 12 का क्यूब रूट 2.289 इसके बाद किसका है 120 का तो 120 का जो क्यूब रूट है वो क्या करेंगे हम 12 के आगे 0 लगाएंगे तो वो आ जाएगा वन डिजिट इधर आ जाएगा ठीक है तो क्या आएगा 4.932 इस तरीके से हमें इसके पशाद 500 का 500 का 5 के बिस पर आएगा चाहे 50 के बिस पर 10 मल्टिप्लाई में ले लेना उसके बाद 800 का 996 का and 1000 का क्यूब रूट फाइंड करना है यह आपका हूम वर्क है इसे आप फाइ कोशन कराया जाएगा वो कोशन है find the value of the following ठीक है क्योंकि यह कोशन टेबल बेस पर था इसलिए आपको डाइरेक्ट बता दिया गया ओके आप इस वर्क को अच्छे से नोट कर लेजेगा और अपने माइंड में सटप कर लेजेगा कल हम नेक्स्ट वर्क करेंगो के थेंक य इसमें जो हम करेंगे find the value of the following में जिसमें 3 root 2197 है इसमें क्या करेंगे हम इसके factors करेंगे और factor करने के बाद 3-3 की pairing करेंगे जब उसे root से cube root से बाहर निकालेंगे तो 3 की जो pairing है वो बाहर आने के बाद 1 बन जाएगे ठीक है उसको फिर हम solve कर लेगे multiply करने के जितने भी आएगे वो हमारा answer हो जाएगा